प्रातना करते हैं कि विश्व के सभी नेता मानव जाती से हो रहे को हो रहे निक्सान को समझें हिंसा के रास्ते को छोड़ कर समस्याओं के समयदान के लिए तत पर रहें और मेरी प्रात्रा है कि भारत के नागरिक जो यूक्रेन में बड़ी संख्या में अभी नौजवान फसे हुए है मेरी प्रात्रा है कि सभी वह नौजवान सुरक्षित अपने घरों तक लोट सकें दिखावा तो बहुत होड़ा है और चुनाव में चुनावी भासनों में प्रदान मंत्री जी ने ऑपरेशन गंगा का नाम देकर चुनावी राड़नीती का हिस्सा बनाने की कोशिज भी किये मैं आपके संग्यान में लाना चाहता हूं लगभग तीन दसक पहले जो कुवेट में वार हो रही थी तब लाखों लोग हमारे भारत के वहां उस वार्ट जोन में फसे थे बसे लगाकर उनको कुवे ने हमारे उस समय उस प्रयास को सरहा था और गिनिस बुक वर्ल्ड रेकॉर्ड में वो इवेक्वेशन की चर्चा हुई थी तब कोई नाम नहीं दिया गया था लेकिन अब नाम दिया गया है चुंकि ऐसा लगता है कि सत्ताधारियों की नजर यहां सिरफ गंगा पे और युक्रेन में फसेवे नौजवानों पर उनकी नजर उनकी फिकर नहीं है लेकिन मैं मानता हूं कि जब गंगा जैसा नाम रखा है तो अंत भी अच्छा होगा और हमारे सभी नौजवान सुरक्षित लोटेंगे यह बनारस की धर्ती पे विशाल कारिकर्म हो रहा है मैं बदाई देता हूं बदाई देता हूं ओम प्रकाश राजबर जी अभी बोल रहे था सिंबल हमारे अलग अलग है और अब इस दोर में जो अब साथवा दोर होगा साथ तारीक को इसमें आपको चुनाव करना है कहीं लड़ाई एक और आज हम सब इखटा हुए हैं बनारस की राजनीतिक धर्ती है बनारस धर्मनगरी भी है और जब बनारस को याने की सोचता है तो कल्पना करता है अविरल गंगा की बनारस के विश्व प्रसिद कलाकारों की जब कोई बनारस आता है तो बिस्मिल्ला खान की शैनाई की आवाज कानों में चलती है रविशंकर जी के सितार गिर्जा जी का मधर संगीत पंडित विकास महराजी का सरोद ये हाज मी जो है हमारे कोई बनारस आता है तो कानों में चीज़ चलती है तो हम सब के लिए बनारस की धर्ती पवित्र है करिश्माई है और मेरे लिए व्यक्तिकत तोर से क्यूंकि ये किसानों की धर्ती है ये बनारस चोधी चलंसिंग जी की करम मुहमी रही है और आज भी यहां गाउधियात में आप जाएंगे और देखेंगे कि हर घर में तस्वीर अगर एक सर्दार पटेल जी की लग रही है तो चोधी चलंसिंग जी की तस्वीर भी अभी तक आपने अपने घरों में लगा रखी है तो इसलिए मेरे लिए परम सोभागय है कि बानारस के धर्ति पे आज आपके बीच आकर मैं संदेज दे पा रहा हूँ आपको फैसला लेना है और चूंकि हम पस्चें से चुनाब लड़कर आपके बीच में आ रहे हैं आप मुझसे पूझ भी सकते हो कि चुनाब में कावा पूझ सकते हो ना चुनाब में कावा मैं बता दू चुनाब में कावा चुनाब में गडबंदन बा और उत्तव प्रदेश में अखिलेश बा और आज बनारस की धर्ति पे जब ममता दीदी आएंगी तो खेला भी होई बेना ममता दिदी का खेला भी होई बेना बात ते हो चुकी है आज छटे चरण का मद्दान हो रहा है और लोगों ने तै कर लिया इस बार जो हम लोग मिलके सरकार बनाएंगे उसकी दो प्रात्मिक्ता होंगी सबसे पहले किसान का संबान और सरकार की प्रात्मिक्ता में सबसे पहले होगा प्रदेश का नौजवान ये दो ही चीज़ हैं ये दो चीज़ हैं आपने पांच साल की बावा की सरकार देखी मोजी जी केंद्र में हैं दावा करते हैं कि डबल एंजन की सरकार दी है मैं पूछना चाहता हूं बनारस की धर्ती पे क्या जो धान की पैलावार आप करते हो क्या खरीद हो रही है क्या MSP भाव किसानों को मिल पा रहा है क्या आपकी आए जो 2022 में दुगनी होने वाली थी दुगनी हुई है और इनके शासन में हम भूल नहीं सकते किस तरह से किसानों को कुछला गया लखेंपुर के नरसंगार को कोई नहीं भूला सकता यहीं बनालस के लोग उस समय आगे आए थे चंदशेकराजाद पार्क में यहां के नागरिकों ने 700 किसान परिवारों के प्रतिय अपनी संवेदना व्यक्त की थी और यहां विश्विद्यालों में छात्रों ने जब मौन जलूज निकालने की कोशिस की तो लखनाउं से योगी जी ने आदेश दिया और यहां के पु काम ने उन पर लाठी चलाई है उन्हें कुचलने का काम किया है उनकी आवाद दवाने की कोशिस की और जब जब नौजवान नोकरी मांगने गए बताओ कितने साल से भरती नहीं हुई भरती निकलती है नोकरी नहीं मिली और सेना की भरती नोजवानों कितने सालों से सेना क की भरती नहीं हुई है नहीं हुई है लंबित भरतिया चल रही है हर भी भाग में आप पर भी लाठी चलाई तो यह वक्त है कि किसान किसान के सम्मान और नौजवान के सम्मान और रोजगार को दिल में रखके आपको वोट की चोट देनी है यह वो सरकार है जिसकी जम्मदारी थी उन किसान परिवारों को न्याय दिलाने की लेकिन आप ने देखा कि लखीम पूर में किसानों को बेल नहीं मिली लेकिन जो किसान के नजर में हत्यार हैं मंत्री के बेटे टैनी आज वे बाहर गुम रहे हैं और उनके बेल का विरोध भी योगी जी नहीं कर पाए मैं दवा करता हूं अगर किसानों को बेल मिल गई होती, तो योगी की सरकार सुप्रिम कोट में उस बेल का विरोध करने जाती, लेकिन योगी जी की सरकार तेनी को जब बेल मिली, किसान के हत्यारों को जब बेल मिली, उसका विरोध करने भी सुप्रिम कोट नहीं गई, वहां के परिवारों ने पैसा जमा करके वकील खड़ा करके आज खुद वह लड़ाई लड़ रहे हैं मजबूरी में चुमकि उनकी कहीं कोई सुनवाई नहीं सरकार उनकी कोई सुनती नहीं मानती नहीं भाई मैं तो खूब चला रहा हूं आवाज जा रही होगी चलो समझ लोगे फेस्बूक पे देख ले ना बाद में और आपका जोस्त बता रहा है आप तो मन मना के आये हो हाथ में भी गदा लिया है हो पार्टी का जंड़ा है पार्टी की टोपी है हात में गदा है तुमसे कौन मुकावला करेगा भाई तुम्हान तो काम हो रखा है पहले ही साथ तारिक में आपको मद्दान करना है मुझे पसीना आ रहा है बाबाबा जीन ने घरमी बहुत कर दिये आपको सतरक रेना होगा wine, चुंकि सामने वाले मदारी हैं मदारी बहुत तरीके से जुच बोलते हैं, अपनी नाकामी छुपाने के लिए बड़े बड़े लंबे च्षोड़े भासं देते हैं और फिर उनके पीछे अंदभक्तों की टोली है, उनके नाकामी को भी बताते हैं कि उनकी उपलब्दी, अगर आप उनको गड़ा दिखाओगे, यहां सडकों में गड़े हैं कि नहीं हैं, गड़े हैं ना, लखनों में बैठके कहते हैं, गड़े बर दियें, अगर आप उनको घड़ा दिखाओगे तो अंदबक्त कहीगा नहीं ये गड़ा 70 साल से तो इससे बड़ा घड़ा था ये तो मोदी जी ने छोटा घड़ा बनाया जनता के लिए तो ये इनकी बात का तोड़ इनकी का तोड़ हमारे कार्करताओं को मिले के ढूंड़ना होगा और मैं तो कहता हूं कि मोदी जी का बस चले तो एक देन योगी जी को भी कंगा बेज देंगे योगी जी का कंगा से क्या काम है कोई काम नहीं उन्हें भी कंगा बेज देंगे तो बातों का तोड़ा आपको ढूंडना होगा और बाकी बाबा जी की मैं क्या कहूं बाबा जी तो मुगैंबो वाले डायलोग देते हैं कि बहुत गर्मी हो रही है गर्मी निकालनी है यहां बनारेज की प्रसिद मिठाई है जो सर्दी में बनती है मलुया क्या कहते हैं मलुया वह सर्दी के 2-3 महिने में मिलती है और ऊसょ próximo करूंगए- कर दूद्र होता है इसमें पोशन होता हलाए- क्छारिश् सर्दी में तो बदन लेमिलती है मैं बाबा जी को कहूंगा कि आप हमारी क्या गर्मी निकालोगे ये बनारस के नौजवान साथ तारीक में ऐसी आपकी गर्मी निकालेंगे या आपको सर्दी में मिठाई खानी चाहिए थी बनारसा का अगर आप सहमत हो तो दस तारीक नितीजा निकलेगा गोरफपूर एक अच्छा सा कंबल बनाके उनको दे दूँ एक अच्छा कंबल खरीद दूँ बाबा जी के लिए उन्हें जरूरत पड़ सकती ये तो मोगैंबो वाला भाशन देते हैं बाबाओं के नाम अलग अलग होत अनल चैने लिए यह अब लगएंबो वाले म hp मिस्टर इंडिया फिल्म देखी थे इक इसने और देखी थे हैं ऐसा बोट दो साहत थारीक में सक्कारिय और मिस्टर इंडिया की घड़ी बाबाजी को पहना के प्रदेस की राजली यह उनको गायब कर दो अवाज नहीं आरी माइक की दुरूस्त करना पड़ेगा आवाज आगे नहीं आरी इसे दिखवा लो मुद्धे आपको पता हैं कानून विवस्ता पे बड़ा दावा करते हैं अब से पहले अगर कानून विवस्ता सुदार नहीं तो जो वर्दी पेने हमारे जवान हैं इनका भी ख्याल रखना होगा जो सरकार के नोकर है जो नोकरी कर रहें समाज की सेवा के लिए नोकरी कर रहें उनकी वर्दी की पहचान हो, अपने वर्दी के असूलों से, सिध्धानतों से उन्हें कभी समझोता ना करना पड़े, इमानदारी से वो सेवा कर पाएं और मैं पुलिस कर्मियों को याद दिलाता हूँ, चोदी चरंशिंग ने देश में पहला पुलिस आयो का गठन किया था, और जब जब उन्हें मौका मिला बहुत सक्त प्रशासन उन्होंने दिया, जन्ता को याद होगा जब चोदी साब को मौका आपने दिया था, एक बार सं 29,000 पटवारियों को बाहर करके उन्होंने लेख पालों की जब भरती की, कोई नहीं सोच सकता था, ऐसा हो जाएगा, कोई नहीं सोच सकता था, कलपना नहीं कर सकता था, लोग कह रहते दबाब बनाओ तो चोई साब जुख जाएंगे, और इस छेत्र में उस समय की कहावत ह है, चोई साब को लेके, कि चरण सिंग धान पचोरलन बिना तूटल कूटले, चरण सिंग धान पचोरलन बिना कूटले, पटवारी बस्ता रखी धहलन बिना पूछ ले, इसी छेत्र की कावत है, हर 30 दिसम्मर को जो अखवार पढ़ता हूं, बनारस के अखवार में छापी जाती है, चोदी चरण सिंग जी के उस शासन को याद करो, आपने चोदी चरण सिंग जी देखे, करीब से देखे, आपने चोदरी अजीज सिंग जी देखे, आपने आदर ने मुलाइम सिंग यादर जी को देखा है, आपने अखिलेश जी आदर जी को अपने बीच देखा आज हम लोग सब आपके यहां आए हैं मैं आपको विश्वात दिलाना चाहता हूं कि जब हमारे दोनों परिवार मिलके साथ काम कर रहे हैं जब गडबंदन साथ मिलके काम कर रहा है तो जो हम मशाल जलाएंगे उसकी रोशनी उसका प्रकास हर प्रदेश के हर गरिव व्यक्त के घर और मकान तक पहुचेगा आपके घर तक उसका प्रकास पहुचेगा हम इस रास्ते से हटने वाले नहीं हैं और बहुत तरतरे की बात हो रही हैं लेकिन जैसा मैंने पहले का पांच चरण में तो सरकार गडबंदन की बन चुकी है हमारी गडबंदन की सरकार पांच च सटवा चरण और है और फिर बनारस के छेत्र से मैं उमीद करता हूं कि पूरा असिवाद पूरा असिवाद आप देंगे ताकि बड़ी संक्या में हमारे विधायक बनें बड़ी संक्या में हमारी सरकार ताकतवर बनें और हम किसान और मजलूम और गरीब शोशित वर्ग करके सवाज एक नियाय के अदर्स को जिन्दा रखें यही मेरे लिए आसिवाद होगा धन्यवाद जय एंजय भारत कि यह माइक ध्यान दें एक दाहिनी तरफ का माइक काम नहीं कर रहा कि अप्ड़ा माइक वाले ध्यान दें मैं रोट करूंगा